Buy low और sell है, ये तो सबको बता है, कैसे करना है इस वीडियो में हम सीखेंगे CoinSwitch app के home screen पे portfolio में जाओ अब जो crypto बेचना है उसको select करो और sell पे tap करो आब टॉप राइट में instant दिखाए इस पे click करने पर आपको मिलेंगे तीन option Instant order, limit order और market order Instant order मतलब coin के current sell price पे उसी time बेचना है बस कितने coin बेचने हैं वो type कर दो और बेच दो ये instantly complete हो जाता है Limit order में बस limit price और validity सेट करनी है Limit price मतलब वो price जिस पर आप वो coin बेचना चाहते है आपका order सिर्फ इसी price पर पूरा होगा और ये set validity तक ही active रहेगा अगर आपका order उस time के अंदर limit price हिट नहीं करता है तो order अपने आप delete हो जाएगा और execute नहीं होगा तीसरा है market order यहां आप ता खरीदा हुआ coin market के buying price पे बिखेगा मतलब जैसे ही उस crypto का selling price और current buying price 24 गंटे के अंदर बराबर हो जाता है तो आपका order execute हो जाता है नहीं तो यह अपने आप delete हो जाता है अगर आप limit या market order place करने के बाद delete करना चाहते है तो उस coin के orders और history में जाए और order को delete करते है अब आप भी धीरे धीरे एक शातिर trader बनते जा रहे हैं Congratulations